mutual fund SIP पर कोसिश करता हूं कि आज के सशन में सारे confusion क्लियर कर दूं और सारे सवालों के जवाब अपके दे दूं क्यों कि पिछले कुछ वीडियो के कमेंट में बहुत सारे सवाल आए SIP से रिलेटेड सर एकर बंद करेंगे तो कितना कटेगा कैसे बंद करेंगे पैसा कैसे नि मिलेगा इसे बहुत सारे सवाल आए आपके और आज कोसिश करता हूं कि सारे सवाल को all clear कर दूं अच्छा अभी एक वाक्या शेर करता हूं भी एक चलाक इनसान से मिला मैं mutual fund के बारे में एक बड़ी चलाकी बताई मुझे तागड़ी वाली चलाकी चलाकी उससे यह बताई mutual fund कर रखा है उसने तो भाइसा बताते हैं कि जब market ऊपर की तरफ जा रा होता है तब वो SIP में इन्वेस्ट करते हैं मिचल फंड में और जब मार्केट नीचे की तरफ जा रहा होता है तो इसाइपी करना बंद कर देते हैं तो इन से उनको हमेंसा प्रॉफिट ही मिलता है लौस का तो कोई सवाली नहीं है अले कि निहाइती बेहुकूफी बरा काम है आपको इसा कभी नहीं करना चाहिए उनको भी मैंने समझाया कि क्यों नहीं करना भाई आगे से इसाइपी हमेंसा रेगुलर करते रहना चाहिए और गिरते हुए मार्केट में तो यह आपको बचाता है एवरेजिंग करके जाधा सबसे पहले चीज समझो मुच्वल फंड का फाइदा एसाइपी का फाइदा डाइवर्सिफिकेशन होने की वज़े से यह कुछ भारी पर कमशब्द में बोल दिया लग रहा है बारा गोली मत समझो डाइवर्सिफिकेशन चोड़ दो नहीं मैंने नहीं बोला समझाता हूं फाइवर्स अर्याख कर देखो मंलो एक घर में तीन भाई रहते हैं और तीनों भाई में बड़ा प्रेम हैं राम नक्षमन भरत सत्रुगन की तरह वह चार था इधर तीन हैं तीनों मैंसे एक इंजिनियर है एक डॉक्टर है और एक लोयर है और किसी वज़े से माल लो परिवार को पैक अप कर देते हैं इनके परिवार को जो भी खर्चाव चाज़ रहता है वो लोग कर देते कि तीनों भाईयों में प्यार है ना घर तो ऐसा ही होता है वह घर को तो मैं घर मानता ही नहीं जहां पर अगर तीन भाई है और तीनों अलग पड़े हुए एक भाई तक वो तीन लोग नहीं जानते हैं मैं तो ऐसा मानता हूं तो घर इसी को कहते हैं जहां तीन भाई सम्मिलित मिल जुल करके रहते हैं एक को कोई तकलीफ है तो बागी दो उसको बैक अप करने आ जाए किसी को कोई तकलीफ है तो बागी लोग उसके लिए जान देने आ मुच्वल फंड कुछ ऐसा ही होता है अब यहां वो जो घर है जिस घर को तीनों भाई मिलकर के चला रहे हैं उस घर को समझ लो मुच्वल फंड और मुच्वल फंड के अंदर बहुत सारी कंपनिया हैं उन कंपनियों में आपका पैसा जाता है मनलों 5000 महिना आप दे रहे हो त कंपनिय के कित्ता पैसा लगना है हमें आपको तो पता भी नहीं चलता भाया किसमें कित्ता पैसा अब मांनलो कि आपमने जिस मिच्वल फंड कंबनी में इन्वेस्स कर रखा रहे हैं कैसे चुनते हैं वह भी लास्ट ने बताऊंगा डॉंट पो आछ सारे सवालों का अगर आप इन सारी कंप लिग लिडिन अनि ओणिया बिलकूल अलग लग सेक्टर में काम करती हैं ब्रिटेन आहां यहां इन्फोसिस का नम लिए वह बिल्कुल इनकूल अच्छि का माम करती है मिन्हें और अच्चिक फेकर क्वाइटी सेक्टर जब डाउन हुआखना अभागी सेक्टर अच्छाम परफॉंट कर Davisются लेकिन बाकि सेक्टर चों कर रही है कि स सिक्टर जो अच्छा तो इस Papa पैसे वहां जानकारी नहीं है बहुत जाड़ा म découvrir नहीं हों तो इंडिविजे से अच्छा है मुछ फंड में इनवस्ट किये हैं कि मिचल्सस्ट में 컨 diverse फिर सब्व मैं दो जैसे इंजिनियर एक अगी नोगरी, डॉक्तर एक अग टाइप की नोगरी, लॉयर एक अग टॉक की नोगरी अब तीनों भाई मानलोग और इंजिनियर होते और रिशेशन आगया होता तो तीनों की नोगरी चली आते फिर घर कॉल जलाता है समाझ रहे हो मिच्वल फंड के तो यह इसा हो सकता है कि कोई मिच्वल फंड कंपनी सिर्फ आइटी सेक्टर में सारव पैसे डालके रखिये अगा तो अब वह बेवकूफ तो बैटे नहीं है वह हम से और आप से जादा चलांक, जादा समझदार हो, पड़े लिगे लोग है, इसी चिस के expert है, fund manage करने में उनकी mastery है, तो कभी ये गलती नहीं गरेंगे, हमेशा diversify करके अलग-अलग category की कमपनियों में वो डालते है, ठीक है, इससे हमारा fund basically बच जाता है, loss में नहीं जाता है, एक अगर down हो भ में यह सबसे बड़ा फाइदा, मैं जो समझाने कुछ समझाए कि नहीं समझे, comment box मुझे लिखके बताई, समझ गये, समझ गये ना, समझ गये नहीं समझे, हाँ समझ गये, चलो ठीक है, ठीक है, अब एक चीज़ और मैं समझाता हूं आपको, तीन terminologies होती है, large cap, mid cap, small cap आप large capital, large capital, large capital, जिसके बास बड़ा capital, जिसके बास बहुत पैसा है, बड़ी-बड़ी company, mid cap मतलब ठिटा कोली, small cap मतलब छोटी-मूटी company, खिक है, तो mutual fund में जब भी आप invest कर रहे हैं, जो भी mutual fund आप चुन रहे हैं, एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, यह मेरा सला है, कि हमेश कहता हूँ कि large cap में करना सही है, ज्यादा safe है basically large cap में, जो large cap mutual fund की जो category होती है, उसमें सिर्फ बड़ी-बड़ी company होती है, और यह जो बड़ी-बड़ी company होती है, उनका loss बहुत बड़ा-बड़ा नहीं होगा कभी, अब yes bank की बात नहीं कर रहा, या सत्यम की बात नहीं कर रह जो companyya बड़ी होने के बावजूद एकदम भरबादी हो जाती है, इसे बहुत कम होती है, और बहुत ही कम होती है, इसे ना के बरापर तो नहीं कह सकते है, यह कह सकते है कि 100 में कोई एकात निकल गई तो निकल गई, लेकिन generally ऐसा नहीं होता है, कि bankrupt ही हो जाए company, तो इनका profit बहुत बड़ा नहीं होता है, लेकिन loss भी बहुत बड़ा नहीं होता है, large cap companyya जो होती है, एक साल में आपको 100% का return नहीं देगी, लेकिन यह भी तय है कि एक साल में 100% इनका down नहीं होगा, ऐसा भी होता है, लेकिन small cap में क्या होता है, कि एक ही साल में आपको 100% का return देगी, लेकिन ये भी होता है कि एक ही साल में आपको 100 % डाउन यानि कि आधा कर दे आपका पैसा ये भी होता है तो स्मॉल कैप में रिष्क थुड़ा जादा है ऐसे मिडिल कैप में थोड़ा कम लेकिन लां Jurassicppen न constant नहीं होता हैं स्क्रीन शेयर करके सब दिखाऊंगा इसलिए मैं रिकमेंड करता हूं कि लाज कैप में हाँ स्मॉल कैप में बो लुक कर सकते हैं जिनको थोड़ी एक्सपर्टीज है इनको कंपनियां पर रखने की समझ है जिनको पता है यह कंपनियां कैसा इसका फंडमेंटल है कैसा बैकरा वहां बढ़ा देगे तो उसमें अभी गुजगे इतनी समझ होनी चीह लेकिन मैं किस से बात कर रहा हूं मैं उनसे बात कर रहा हूं जिनको ज्यादा समझ इस मार्केट के नहीं है ठीक है तो उनके लिए मैं कहता हूं कि लाज कैप में जाईए वह ज्यादा सेफर है और रि जिसमें अच्छा रेटन भी आपको मिलता है अभी सब स्क्रीन शेर करके सब दिखाऊंगा कैसे चूज करना है लाज क्याप मेडिक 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 समॉल क्याप सब डोंट वरी गबरा नहीं साब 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 अच्छा अब एक सवाल आता है बहुत सो है लोग पूछते हैं सर अच्छा थोड़ा हर मैने हमारा SIP बैंक से कटता रहता है में जो में चूज करा है उसम जाता रहता है लंद्सं क्या होता है कहीं से हमारे पास 50 लाक रुप्गे आ इस तरी दिखाम को 10 षिक ओंटमीं उठांगे यह वहा में लंद्ब एंव, इक लसम मॉर讚 इंवेस्ट में तो दस लाख रुप बनने मुसको किता टेम लगे गा और यहां तो यही बार में दस लाख रुप उठाकर डाल दे रहे हैं तो इसमें तो मोटा रिटन मिलना चाहिए इसमें तो जादा कमाई होनी चाहिए जादा इंटरस्ट बने गाई इस पर ठीके बात लोजिकली लेकिन खेल उल्टा भी पड़ जाता है लमसम में पूछो कैसे सर 2020 में कोरोना कोविद आये था जिसकी वज़ए शेयर मार्केटिंग नीचे की तरफ गयता मालो किसी ने 2018 में जो मार्केट था ठीक था अपना 10 लाख रुपर डाला होगा मार्केट में कि इसन शेयर में लमसम डाल दिया होगा 10 लाख रुप अब 2020 मोशन पयसा क्या होगा में हो सकता है 10 लाख रुपए इंटरस्ट कमाना दो चोड़ो 5 प्वाई रिलेट करता हूं शेयर मार्केट को इनसान के जिंदेगी से बहुत सारी चीजे हैं कभी आप चाहो ना कंपरिजन का सेशन करवाना मिर से तो आप मुझे कमेंट बोक्स हो बताओ इनसान की जिंदगी और उसका शेयर मार्केट शीयर मार्केट से सीखने लाइक जिन्दगी जीना अगर आपको सीखना है तो आप शेयर मार्केट से सीख सकते हो शेयर मार्केट में ऐसी चीज़ है जो कि जिन्दगी जीने में बहुत काम आएंगी आप अगर चाहुत मुझे कमें बॉक्स बताना एक डीटेल शेशन करूगा आपके लिए मैं इस पर बड़ अगर अच्छा समय है तो कल बुरा समय भी आएगा इसलिए मैं सबको हमेशा समझाता हूँ देखो बुरे समय में घबराओ मत मेहनत करो खूब मेहनत करो ताकि कल अच्छा समय लापाओ और अच्छा समय आज अगर है तो जारा आई यासी और बोकराती करो मत मेहनत करो बोक समय आपको परिशान करेगा नहीं क्योंकि आपको मिंटल स्टेंथ बहुत ताकतवर है आपको पता है गया पहले भी मैंने किया है फिर से दुबार बाउंस बैक कर लेंगे समझे तो हम कहा थे हम थे लंशम पर अब मार्केट अब डाउन होता रहता है लंशम आपको तब दे सकता है आपको जैसे टाइटन का शेयर का एक्जामपल नो टाइटन का शेयर में अगर आपने 2010 में एक लाख रुपे डाले होते न और 2023 में विड्रो किया होते यानि कि ठीक 13 साल बाद सर 32% का एन्वल रिटन टोटल नी एन्वल रिटन सालाना रिटन 32% का एन्वल लेकिन अब समस्या यह कि पता कैसे करें कि वही है 2010 में वही पॉइंट है जहां इमारेको इन्वेस्ट करना है वही पॉइंट है कहीं वह अपर पोइंट तो नहीं है थोड़ी बहुत किताब पढ़ने की जुरत है और अगर किताब नहीं पढ़ सकता है तो मैं तो कहूंगा आडियो बुक सुनो बईया कुकु एफम पर एक आडियो बुक है How to avoid loss and earn consistently in stock market पाच घंटे 27 मिनट की ये आडियो बुक है जहां 15 लाख से जादा Hindi paid subscribers है और यहां हर महीने के 42 घंटे से जादा का content हर महीने आड हो जाता है 2023 में 45 लाख घंटे का content प्ले किया गया है जिसमें 1.5 लाख घंटे daily सुना है लोगों ने और इस app के rating भी 4.5 प्लस है कुकु FM अब आपको दे रहा है 50% discount पहले महने के मंतली सब्सक्रिप्शन पर मतलब आप 99 आपको पे नहीं करना सिर्फ 49 पे करके ही आपको मिल जाएगा लेकिन उसके लिए आपको coupon code मेरा इस्तमाल करना पड़ेगा जो की है SRS50 डिस्काउंट कोड यान के coupon code और आप डाउनलोड करने का लिंक्ट मैंने दोनों ही डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है शेयर मांकेट अग सीखी रहे हो मुच्वरफन सीखी रहे हो तो अपनी समझ बढ़ा ही रहे हो तो मैं एक बुक आपको कई बार रिकमेंड कर चुका है बर फिर से कहूंगा तो ठीक है अब वापस लमसम पर बात करते हैं कि लमसम कहां इन्वेस्ट करें बिना बहुत ज़्यादा सीखे तो मिच्वर्ट में डालने के बजाए इसको इंडिविज्वल कंपनी में डालो मैं तो यह रिकमेंड करता हूं लेकिन इंडिविज्वल कंपनी में अगर आप प्रोफाइल वाली कंपनी में डालो एक FMCG में डाल दिया थोड़ा इस वाले में डाल दिया थोड़ा उस वाले में डाल दिया थोड़ा पेंड वाले में डाल दिया इससे अगें क्या होगा एक सेक्टर डाउन होता है तो बागी सेक्टर आपको बचा लेंगे क्योंकि यह कर दो उसको क्या ऐसे भी करोगे लंसम कर दो लेकिन किसी मुचल फंड या इंडेक्स फंड में करने से अच्छा मैं रिकमेंड करता हूं इंडिविज्वल शेयर में करो तो वह जादा अच्छा है लेकिन समझ होनी चाहिए थोड़ा समझ बूरा इसे ने किसी ओट पटांग इंवेश्ट कर रहा हो तो उसका यह देख लिना कि अभी वह कहीं और तो नहीं है कभी उस को में नगा करना जो पीक पर है क्योंकि अगर पीक पर है वहाँ पैसा डाला दोसके बाद तो नीचे आना तो आपका पैसा ठीक है यह समझने का बहुत बेसिक सा तरीका है 52 वीक लो और 52 वीक हाई देखू अभी जो आपको आप में दिखाने वाला हो उसमें यह बड़ा आराम से दिखाता है मैं आपको भी लास में स्क्रीन शेयर करके दिखाऊंगा कि कैसे आइडेंटिफाई करते ह है कि यह बावन वीक में हाई पर है यह लो पर है यह बीच में है वह इडेंटिफाई करना भी सिखाता हूं आपके लिए आसान रहेगा कि लंसम अमाउंट अगर है तो अभी मिरको इस वाले शेयर में डालना चाहिए कि नहीं चाहिए वह चीज़ देख करके समझना आसान ह जाता है थे कहें समझाओंगा स्टी शेयर कर के दिखाओंगा यह धूरी ठीक है और थीए तो हमेशाए अच्छा है तो आप ठी प्र से वहीं सवालाता है कि श्यंड के लंसम अच्छा है सर मैं यह नहीं कहूंगा के यह एक ज्याधा अच्छा हैं बूरा है दोनों अलग अ कैसे वहार है और और हम कम् tet लब खर को चाहल बुरा है की वगवान राम अच्छा है और और डज्ञा पूलाग या विश्न legislित नोगन कर सकते तो यह चेजित सब्सक्राइब करना है लेकिन लंसम तो तभी करोगा जब आपके पास मोटा पैसा है मोटा पैसा नहीं है तो बिल्कुल करते रही है आल टाइम चलता रहेगा ऐसे भी तो ठीक है अब कुछ सवाल और भी है जैसे कहते हैं ब्रोकर भाग गया तो अब जैसे एंजल वन हो गया यह बहुत सारे ब्रोकर हैं जो भी आप यूज करते हो वही बंद हो भाग गया तो कोई फरक नहीं परता सर ब्रोकर देगो एक गेटवे होता है आपको मेचल फंड की कंपनी तक पॉहां इन्वेस्ट करने तक का गेटवे होता है वह गेटवे हट गया कोई बात नहीं ठीक तो आज आप X broker यूज कर रहे हो इंजल वन यूज कर रहे हो कल को आप चाहो कि दूसरा आपको यूज कर रहा है तो भी आप सकते हो ठीक है अच्छे मुच्वल फंड कंपनी भाग गई तो हमने AXS के मुच्वल फंड का में डाल रखा है AXS वाली कंपनी खतम हो गई तो ऐसा हुआ है ठीवर हुआ है देखो अलाकि यह बहुत रेयर होता है बहुत रेयर लेकिन ऐसा जब भी होता है ना जो मुच्वल फंड वाली कंपनी है ना सर एक चिसू समझो मुच्वल फंड के उपर बापू जी बैठे हैं सेबी अब सेबी ने ऐसी चीजों को ऐसे पर यहां जाना है तो सेबी कहती है जब इसा करना है तो बैत तुम्हारे पास जितना फट तुमने लोगों से लिए रखाए वो है वह फंड दूसरी कंपटोमाली कंपनी को एंड़ वर करोगे अब आफका जो भी मिचल फंड चल रहा है आपको फंड गया एहां आपका ऐस बिखकत नहीं क्योंकि आपको फंड सेफ है फंड दूसरी कंपनी को हेंड ओवर किया जाता है लेकिन कई बार स्मॉल कैप में कुछ लफड़े हो जाते हैं लाज केप में लफड़े नहीं होते हैं लफड़ें जानना चाहर तो बताव प्रमेंट घुड़ा चला जाएगा वो देखो ज्यादा कंफ्यूज होने की जुरत है नहीं जितना ज्यादा आप जानोगे न मुच्वल फंड में उतना ज्यादा आप कंफ्यूज हो मोटा मोटी यह समझोगा आपका पैसा सेफ वह या अगर आप लाज कैप में जा रहे हो तो लाज कैप में है पैसा आपका सेफ है मिच्वल फंड में पैसा सेप है ब्रोकर भाग कोई दिक्कत नहीं मिच्वल फंड कंपनी बंदों कोई दिक्कत नहीं दूसरे के पास अपका फंड चला जाएगा सेबी है उपर बेठा हुआ ठिक किसी महीन नहीं दे पाए तो SIP का इंस्ट्रॉल्मेंट मिच्वल फंड का इंस्ट्रॉल्मेंट यह बड़ा एक सवाल होता है भूल गये तो उस महीने हमारे बैंग में पैसा नहीं रहा तो कुछ नहीं होने वाला तो मिच्वल फंड कंपनी में जो पैसा डाल रहे हो ना आप अपने कुछ उससे पैसा उधार नहीं लग रख या कुछ खरीद नहीं रख आपका पैसा उसका बपाउती नहीं है आप उसको पैसा दे रहे हो अपनी मर्जी से इसको इंवेस्ट कटने के लिए तो उसका धंदा चल रहा आपकी वज़े से तो ऐसे में आगर मिस होगया त सब्सक्राइब हो कोई दिककत नहीं फाइन लगाने वावले और अपका सिबी लुवे बीली स्कूर कुछ नहीं होनेमे कुछ नहीं वाला है यह जरूर है कि आपका बैंक से अपने आप जो कट रहा है वह बैंक ज़रूर आपका एसेच मेंड़ेट वाला जो होता हो चाज चूटा मोटा होता है डेडगा नियुक्त वाली कुछी नहीं लेता है आ canım के पास मिच्वल वाली कंपनी आती है पैसा याओं लेती तो मेंचल वाली कंपनी आप से कोई फाइं नी लेती है तो यापने बात करी Elle खेसे का इसा कभी कर सकते यह कभी ठोड दिये कभी छोड़ दियेह जयादा नहीं कर सकते इसके beam सब्सक्राइब तो चलेगा लेकिन इसा नहीं कि हर महीने आपका बाउंस हो रहा है तो फिर वह सब्सक्राइब केंजल भी हो जाता है पूछ लेना आपने जिस मिचल फंड वाली कंपनी में है उससे कस्टमर के सब्सक्राइब पूछ सकते हो ठीक है नहीं है सकते हैं इस नहीं रहेंगाज का सब्सक्राइब पारिबार तो अच टीक है टीक है कैसे निकालेंगे पैसा और के तैम आज के तक मत बहत असान है जिस आप से मिचुएलफन में इनवेस्ट कर रहे वे है उसी आप में ट्रो करने का भी का इस के फिक कितना टैसे लएगगा बाह सल नेकर गईगा झाला जब 1 निकाले लो लगता है मालों मिच्वल फंड कवली कंपनी में आपने इन्वेस्ट कर दिया 10 लाख रुपए तो आपके 10 लाख पर कोई टैक्स नहीं है लेकिन 10 लाख की वज़े से अगर आपने 2 लाख रुपए कमाया है तो इस 2 लाख पर टैक्स दो 10 लाख पर मत दो तो आपका पैसा है अपने कहीं से कमाया और कमाये को अलड़ी टैक्स भाप दे है जिकागे जंए कि IT लगता हैँ तो मिच्वल फंड सर्कार कहती है कि अगर आपका गेन अगर आपकी कमाई है एक लाख से कम है तो बहुत कमाई तुम तो बहुत कम कमा की दो कोई निकल जाओ नए चीए तुम तो बहुत कमाई तूम को और एक लाग से उपर का गेन है तो जो भी गेन है उस पर दस परशंट देना क्यूंकि एक साल से कम का इंवेस्टम शॉट टम माना जाता है तो शॉट टम में ज़त्रा ज्यादा लेती है आप से गर्मेंट लॉंग टम में कम लेती है ठीक है 10 परशंट लॉंग टम में 15 परश जाता है इसारा साइकल मतलब का हर थीन चार साल में मार्केटका पांट साल का होता है तो मैं कहता हूं कम कम से कम 2 साइकल तो आपको रखना चाहिए अपना मिचुल फण का पैसा रखना चीग दो साइकल और दो साइकल का मतलब कम से कम 10 साल अच्छा प्रॉफिट निकल पाओगे जितना इसा इसा घूमेंगा ना वा अपके लिए अच्छा है अच्छे एक सवाल जो मैंने सुर्वात में बोला था जब मार्केट नीचे गिर रहे तब इन्वेस्ट नहीं करने का जब उपर जा रहे तब इन्वेस्ट करने का मुचलन में ऐसा है क्या बिल्कुल नहीं करना क्यों कि अच्छी निकल जाती है फिर ऊपर निकल तो कमाई होती है तो नीचे जाते कि निकाल के देता है तो बृovat तो तो कभी भी ये माहद सोच ना कि नीचे जा करें आप हमेशा करना किस टाइम में करना चाहिए अभी राइड नौ तुरंध अभी कि अब भी तो कभी भी कर लो हां लमसं के लिए इसा नहीं कि मार्कर उपर है तो कर दे ठीक तो कितने साल करना चाहिए कम से कम दो साइकल जरूर अच्छा रिटन लेना है तो मतलब 10 साल तो मिनिमम होना ही चाहिए मुच्वल फंड के लिए अगर अच्छा रिटन लेना है तो ठीक है अज आज आज आपको शेयर करके दिखाऊंगा 40% फर यृटन भी मिलता है मिच्वल में 45 फरसंट पहस्ट भी आए 20% 30 तो हई दिखाऊंगा भी आपको अब सवाल काता है मुच्वल में करें या इंड एक्स फंड एक्षे सम्झों सिर्फ तॉप की 50 कम्पनियों में इन्वेस्ट करता है और जब टॉप की 50 कम्पनियों का बात कर रहे हैं तो यह भी तैय है कि टॉप की 50 कम्पनियों है तो आईसा नहीं तो क्योंकि बहुत बड़ी पहले ही इस है वह अगा इसाने कि 100% ग्रोग क जाएंगे एक साल में आईसा भी नहीं है तो वह थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट कमाती है लेकिन थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट भी बहुत बड़ा है बड़ी कम्पनिय ना लेकिन अगर आप मीच्वल फंड में करते हो मीच्वल फंड अगें लार्ज कैप में गए तो फिर वही इंडेक्स फंड जैसा ही हो जाता बड़ी कम्पनी है हाँ आपने अगर स्मॉल कैप चुनाए थोड़ी जानकारी लेकर के यह मिड़ कैप चुना है तो जैसे में ने बताए कि 100% का भी रुटन मिल जाता है तू हंड़़ परसंट का भी रुटन मिल जाता है एक ही में नहीं हो पैसा सेफ रखने के मोड में हो थोड़ा थोड़ा डिटर मिले तो अच्छा रहे अच्छा है मिलता रहे वह चाहिए मिरको तो इंडेक्स फंड ज्यादा अच्छा है लेकिन आप थोड़ा सा बाजीगर टाइप आदमी हो कभी नीचे कभी उपर लेकिन खेलना पैसा डूप में होט भी आपको इन्डेक्स में हो सकता है क्या मोजा मिल जा मिल का मतृट्रा मिल रहा है यह होसकता इदर 500ap सब्सक्राइब जब मैं कह रहा हो तो यह समझना रिसक मतलब कशनता कम कमा मतलब 2 ratio सकल मतलब 2-3 पर सेंट नहीं कम risk का मतलब 2-3 पर सेंट कम मिलेगा ज्यादा jest Wa rug का मतलब 2-3 पर सेंट ज्यादा मिल सकता है कर रोस्ता समझЭ में आरी है मेरी बात? ठीक है ठीक है? तो risk के mode में नहीं हो तो index fund ज़धा अच्छा है थोड़ा risk के mode में हो तो mutual fund with mid cap यह small cap चूज कर सकते हैं क्योंकि large cap और index fund almost एक जैसा ही return आपको तेंगे almost कई बार बिल्को से मिलर नहीं है क्यूंकि index fund में पचास ही कंपनिया यह टॉप की नहीं यह सकते हैं सोमझे ज्यादा नहीं लेना चीए एक दो तीन ले लो ज्यादा पैसा अगर आपके पास इंकम बढ़ती चली जाती है तो सर अपना फंड बढ़ा हो आप फंड बढ़ा सकते हो मलूमें कि नहीं आज एकर आपका 5000 का जा रहा है तो उसको आप 6000 भी कर सकते हो 6000 कटने लग जाएगा पर सब्सक्राइब 10 2-3 रखो उसमें अपना सारा फंड अब रखो है ठीक है कितने परओंटेश का रेटरन मिलता है कि पच्चास परशंड पे मिलता है सब 3 तीन साल में अभी दिखाता है स्क्रिन शेयर करके दिखा दूंक या दिखा दूंक क्या चलो लो चान तो को तो मैं आपी आगया हूं मुझे जादा पसंद है इसलिए मैं यूज वन यूज करता हूं तो एंजल वन पर हम आगे अच्छा इसका डाउंड करने का लिंक पर डाल रख दे रखा है आप अगर डाउंड करना चाहों तो तो मुझे वन यहां पर है मैं इस पर क्लिक करके तो अंदर की तरफ आजाता हूं यहां पर देखो सर्च करने का ओप्षिन है हम सर्च कर लेते हैं यहां पर डायरेक्ट सर्च कर सकते हो लाज कैप अच्छा ध्यान देना जरा जैसे मैं लाज कैप सच कर आ तो लाज कैप वले मुच्वल फंड आ गए लिख रख लिक भी रखा इस वाले इस वाले नहीं पत्ची Państ लिया है इस वाले नहीं पंचीजा फिर्च फेसर दिया है इस वाले में भी फबी अट्था-आइस परसेंट दिया है तो यह तो सब्सक्राइब भी एकजल नव हैं shrinking अच्छी लाज कैप है श्रोन को सर्च कर दिस खर कर देख हमां यह व श्माल कैप मीच्वल फंड यह दो को आगए लिखके भी आ रहा है एचसबी सी स्माल कैप महिंद्र इंदुमाल कैप यह स्माल कैप यहां तो खेलिया लगा बहिए देखो इतीन सल के भी दिखा रहा है पचास परसेंट चोवालीस परसेंट इसका हिसाब निया पतानी क्यूं साथ नियान होगा देखेंगा अंदर जागर पता चलेगा पचास-पचास परसेंट इंदीस हल में मैंने का ना लाज कैप यह तो आपको हिरो बना देगा यह सकता है जीरो तो नहीं बनाएगा मिच्वल फंड के अच्छी बात यह कि आपको जीरो नहीं बनाता है थोड़ा कम बेसी होता है लेकिन देता है थीकर और नीचे उतर के देखो जढ़ा है यह लोग यह कि लाड़ी लोग नीचे भी है 47 परसंट 4 परसंट 4 परसंट 48 परसंट मतलब चालीश परसंट से नीचे कोई बाद दरे नहीं लोग कहां 12 परसंट 15 कि लिए अपना जीजान जब को ज मिड्डी कैप मैंने सर्च किया देख Heeек Ania 결z करें कि footprint कि आरे में पुर्णी इनने कारे तुम श्र oldu 29 परशेंट 24 छोटिस प्रशेंट टिंश परशेंट से फिर भी ज्यादा है लेकिन एकना सुछ रहना कारें ना चाहिआ थो लोचिया थो लाज कियाभी सद्थ के साथ रिस्क लो तो रिस्क है बिना समझ के साथ अगर रिस्क लिया जाए फिर तो वह जुआ है अगर आप स्मॉल कैप में इंवेस्ट कर रहे हो ना थोड़ा स्टडी कर लो उस फंड के बारे में उस फंड में कौन-कौन सी कंपनी है यह आप देख भी सकते हो उस फंड में कौन कौन सी कंपनी है कोई सी कंपनी है उसका क्या बैक राउंड हो तो आश्टाडी करके जाओ ना वह रिस्क लेना अच्छा है ठीक है अब हम ऐसे किसी लाच केप हम सर्च कर ले दें लाच के अंदर जाते हैं हम इसमें चले गए हाँ कि यहां सब आप देख सकते हो कि कितना एसेट है इस फंड के पास कितना है एक हजार चार्सो चोवालीस करोड़ है इस फंड इसके पास जो मैनेज कर रही है कंपनी एक्सपेंस रेशियो 1.23 एक्जिट लोड निल है नहीं लगता बढ़िया है ठीक है यह देखो यह बताए भी दस परसंट टैक्स लेगा एक ओवर वन लाक अगर एक फिनेंशल यह में आपका एक लाग से ज्यादा है तो एक लाग से कम है तो सरकार भी क्या करती है निकल जाओ यह नहीं लेंगे तुमसे इंटेक्स अब अब उचको कुछ और में दिखाने की बात कर रहा था एसाइपी बावन वीक का लो और हाइए यह दिखाता हूं जरा किसी शेयर की हम बात करें तरह नहीं हम आजाते हैं होम पर ठीक होम पर आ गए हम एक हां मैं देख हमें जाना हमें जाना है स्टॉक डिटेल्स में यह देखो स्टॉक डिटेल्स आ रहा है हम इस पर जाते हैं और यह देखो यह दिखा रहा है बावन वीक का हाई लो सर इस शेयर की सरी इस शेयर का करेंट प्राइस देखो 2400 रुपए है 449 रुपए और बावन वीक का लो मत तो अभी आप मुझे बताओ ब्रिटैनिया अपने आल टाइम हाइपर है क्या नहीं है क्योंकि 4700 के आसपास प्राइस होता तो यह आल टाइम हाइपर होता मैं बिल्कुल इस सेर में नहीं घुचता अभी चुक्कि संद 4400 अपर है तो ठीक है अभी हाइसे नीचे हाइस सेर मे अभी घुचा जा सकता है लाज कैप में बड़ी कंपनिया यह ठीक है और अगर गलती से ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनिया आपको 52 वीक के लो पर मिल जाए बड़ी-बड़ी लाज कैप वली तो तो अग्दम निशित घुच जाओ तूरंद घुच जाओ मिड में भी घुच सारा कुछ मेंने कवर कर दिया कर दिया क्या मजा आइसके सेशन में मुझे बड़ी-बड़ी की कूपन कोड यूज कर लेना 99 नहीं सिर्फ 49 पेकर किया अपको कुको एफम में ना रही है अच्छी चीज़ है पैसा इंवेस्ट करना चाहिए किसी भी दूसरी जगे से मुझे लगता है मिचल फंड में इंवेस्ट करना ज्यादा अच्छा है ज्यादा रटन में मिलता है और काफी सेफ भी है ठीक है कमेंट पढ़ रहों आप